नमस्कार PMFBY के एक्सपर्ट से इस पॉडकास्ट में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे PMFBY के अंतर्गत उपज अनुमान के लिए तकनीकी के उपयोग के बारे में। इस टॉपिक पे बात करने के लिए हमारे साथ हैं आशुतोष गवली, जो PMFBY के सीपीएमयू में रिमोट सेंसिंग and geospatial analyst के तौर पर काम करते हैं। तो आशुतोष, जैसा कि सभी जानते हैं PMFBY एक क्षेत्र आधारित योजना है। तो क्षेत्र आधारित योजना के लिए क्या-क्या चुनौतियाँ आ सकती हैं, क्या आप बताना चाहेंगे?
नमस्कार और धन्यवाद मुझे इस कार्यक्रम में आमंत्रित करने के लिए। जैसा कि आप सभी जानते हैं, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को खरीफ 2016 से लागू किया गया है और इस योजना का क्रियान्वयन जो होता है वो क्षेत्र आधारित उपज के आंकड़ों के आधार पर किया जाता है, जिसमें प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में जो मेजर क्रॉप्स होते हैं, जिसे हम प्रमुख फसल कहेंगे, तो उसे ग्राम पंचायत या होबली लेवल पे नोटिफाई किया जाता है। और जो माइनर क्रॉप होते हैं जिसका एरिया जो है वो थोड़ा कम होता है तो उसे तहसील लेवल पे या ब्लॉक लेवल पे नोटिफाई किया जाता है। तो जिस फसल को ग्राम पंचायत लेवल पे नोटिफाई किया जाता है तो ऐसी फसल के लिए हर एक ग्राम पंचायत में चार फसल कटाई प्रयोग किए जाते हैं और उन चार फसल कटाई प्रयोग के आधार पर उस ग्राम पंचायत के लिए जो उपज के आंकड़े होते हैं उसका एवरेज लेके उसके आधार पर वहाँ पे क्लेम दिए जाते हैं, कैलकुलेट किए जाते हैं। और जो ग्राम पंचायत के ऊपर जो माइनर क्रॉप को नोटिफाई किया जाता है तालुका या तहसील या ब्लॉक लेवल पे, तो वहाँ पे 16 क्रॉप कटिंग एक्सपेरिमेंट जिसे हम फसल कटाई प्रयोग कहते हैं वो किए जाते हैं एक तहसील या ब्लॉक में, और उसका एवरेज लेके उस फसल के लिए फिर क्लेम कैलकुलेशन किए जाते हैं। जब कोई भी फसल का रैंडम नंबर का उपयोग करके कैलकुलेशन यील्ड एस्टिमेशन के लिए किए जाते हैं तो ऐसे में मेजर चैलेंज ये होते हैं कि वहाँ पे मैन पावर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि खेत में जाने के लिए वहाँ पे आपको जो पर्सन होंगे जैसे पटवारी होते हैं, उसके बाद ग्राम सेवक होते हैं या एग्रीकल्चर असिस्टेंट या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के जैसे दो तीन डिपार्टमेंट उसमें इन्वॉल्व होते हैं। एक कृषि विभाग हुआ, एक रेवेन्यू डिपार्टमेंट हुआ और एक जिला परिषद हुआ। तो वो जो उनके विलेज लेवल पे ऑफिसर्स होते हैं उनको खेत में जाके और रैंडम नंबर का उपयोग करके वो चार फसल कटाई प्रयोग करते हैं और उसका डेटा अपने जो ऊपर के मंडल होते हैं जैसे तहसील या ब्लॉक पे दिया जाता है, उसके बाद फिर ज़िले पे दिया जाता है और उसके बाद राज्य स्तर पर दिया जाता है और वो डेटा कंपाइलेशन के बाद में फिर इंश्योरेंस कंपनी को वो डेटा क्लेम कैलकुलेशन के लिए दिया जाता है। लेकिन इसमें एक बात है कि एक तो नंबर ऑफ़ सीसी जो फ़सल कटाई प्रयोग है वो ज़्यादा होते हैं और वो डाटा कंपाइलेशन में भी टाइम लगता है तो इसलिए क्लेम सेटलमेंट में टाइम लगता है, ये एक चैलेंज है। दूसरा एक है कि मैन पावर ज़्यादा लगने की वजह से और जो हार्वेस्टिंग विंडो होती है, जैसे कोई भी फ़सल जब तैयार होती है तो उस फ़सल की जो हार्वेस्टिंग होती है वो 15 से 20 दिन के अंदर हो जाती है और ऐसे में फिर सभी फ़सल कटाई प्रयोग करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है या फिर जो रैंडम नंबर सिलेक्ट किया जाता है तो किसी किसी केस में ये होता है कि वो फ़सल पहले ही कट जाती है या फिर वहाँ पे कोई इशू आता है तो वो नंबर जो है, जैसे एक ग्राम पंचायत में हमें चार फ़सल कटाई प्रयोग करने होते हैं तो वो चार के बजाय वहाँ पे तीन होते हैं या दो होते हैं मतलब कोई एक आधा दो नंबर जो है मिस होते हैं। ये हुआ अन्य फ़सलें जो हैं जिसे हम डायरेक्ट हार्वेस्ट करते हैं। अब जो मल्टी पिकिंग क्रॉप होते हैं, जैसे कि वेजिटेबल्स हुआ या फिर कॉटन हुआ, कपास के बारे में मैं बात करूंगा कि कपास में जो क्रॉप कटिंग एक्सपेरिमेंट करने में होते हैं तो कपास को एक साथ हम हार्वेस्ट नहीं कर सकते हैं, उसमें मल्टी पिकिंग की जाती है। उसका जो कपास का चुनना होता है वो एक दो तीन चार बार हम कोई भी किसान चुनते हैं, तो सीसी के लिए भी वैसी ही प्रोसीजर फॉलो की जाती है, जिसमें स्टेट नोटिफाई करते हैं कि मिनिमम तीन पिकिंग का जो यील्ड है वो माना जाएगा या मिनिमम चार पिकिंग का माना जाएगा। तो ऐसी केस में क्या होता है कि कभी-कभी कपास की जो पिकिंग है वो कम हो जाती है, जैसे दो पिकिंग रहती है या एक पिकिंग होती है, तो ऐसे में जो नोटिफाइड डॉक्यूमेंट स्टेट गवर्नमेंट द्वारा जो किया जाता है तो उतनी पिकिंग अगर नहीं होती है तो ऐसे में डिस्प्यूट तैयार होते हैं और डिस्प्यूट तैयार होने के कारण फिर वहाँ पे इंश्योरेंस कंपनी द्वारा जो क्लेम कैलकुलेशन है वो किया नहीं जाता है और क्लेम सेटलमेंट में डिले होता है। तो ये कुछ चैलेंजेस है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में करंटली।
तो आपने काफ़ी सारी चुनौतियों की विस्तृत जानकारी दी है, तो क्या आप श्रोताओं को समझाने के लिए कुछ उदाहरण बता सकते हैं?
जी बिल्कुल। जैसे कि मैंने बताया कि जो कपास का अगर हम सीसी कर रहे हैं तो उसमें जब हमें कुछ केसेस पाई गई थी जहाँ पे इंश्योरेंस कंपनी और स्टेट गवर्नमेंट में थोड़े से डिस्प्यूट हुए थे कि जहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट ने तीन जो पिकिंग के लिए नोटिफाई किया था और कुछ केसेस ऐसी थी जहाँ से जैसे कि हरियाणा स्टेट से या कर्नाटका स्टेट से हमारे पास कुछ डिस्प्यूट्स आए थे जिसमें तीन से कम पिकिंग हुई थी और फिर जिस ग्राम पंचायत में तीन पिकिंग से कम पिकिंग हुई है, ऐसी कुछ केसेस के लिए हमने जो यील्ड निकाला था तो वो रिमोट सेंसिंग के जो इंडाइसिस होती है वो और जो वेदर बेस्ड डाटा होता है जैसे रेनफॉल, टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, इस डाटा के आधार पर मॉडल रन करके हमने फिर इन केसेस को रिजॉल्व किया था।
अच्छा, तो आशुतोष, कृपया बेहतर उपज मूल्यांकन के लिए प्रौद्योगिकी से संबंधित भारत सरकार द्वारा लागू किए गए समाधानों को भी साझा करें।
जी आ, फिर ये जो केसेस बढ़ने लगी थी तो इसके लिए फिर कृषि मंत्रालय भारत सरकार द्वारा आ, कुछ पायलट स्टडी किए गए जिसके लीड किया गया एमएनसीएफसी द्वारा, Mahalanobis national crop forecast centre द्वारा। और फिर खरीफ 2019, 20 और 21 में पायलट स्टडी इसके लिए की गई, जिसमें धान और गेहूं की फसल के लिए टेक्नोलॉजी बेस्ड यील्ड ग्राम पंचायत लेवल पे हम कैसे निकाल सकते हैं, तो इसके लिए कुछ पायलट किए गए। उन पायलट के आधार पर फिर लार्ज स्केल पायलट किए गए, जिसका मूल्यांकन करने के बाद ये सजेस्ट किया गया कि धान और गेहूं के लिए हम ग्राम पंचायत लेवल पे टेक्नोलॉजी के आधार पर, तकनीकी के आधार पर यील्ड फोरकास्ट कर सकते हैं। उसके जो मूल्यांकन थे, जो आधार थे, जो एक्सपर्ट कमेटी का सजेशन था, तो उसके आधार पर फिर जो टेक्नोलॉजी बेस्ड यील्ड एस्टिमेशन है उसे करीब 2023 से अभी लागू किया गया है। पहले चरण में 10 राज्यों में इस टेक्नोलॉजी बेस्ड यील्ड एस्टिमेशन, जिसे हमने यस टेक नाम दिया है, तो उसे लागू किया गया है धान और गेहूं की फसल के लिए। इसमें यस टेक में मुख्य तौर पर इसके लिए एक मैनुअल भी जारी किया गया है जो सभी स्टेक होल्डर्स के साथ में शेयर कर दिया गया है। और यस टेक में जो प्रावधान किए गए हैं कि पहले सौ प्रतिशत जो थी वो फसल कटाई प्रयोग के आधार पर जो उपज के आंकड़े आते थे उसके आधार पर जो क्लेम कैलकुलेशन है वो किया जाता था। अब यस टेक के आधार पर जो यील्ड निकलेगी या उपज के आंकड़े आएंगे तो उसे 30 प्रतिशत का जो है वेटेज दिया जाएगा और जो फसल कटाई प्रयोग के आधार पर जो यील्ड रहेगी तो उसे 70 प्रतिशत का वेटेज दिया जाएगा। ये फेज़ वन में होगा खरीफ पैडी और व्हीट के लिए। और उसके बाद धीरे धीरे जैसे इस टेक्नोलॉजी का उपयोग होता जाएगा, आगे चल के इसका वेटेज जो है वो टेक्नोलॉजी का बढ़ाते जाएंगे और धीरे धीरे सीसी का वेटेज जो है वो कम किया जाएगा, ताकि जो हम सीसी पे निर्भर है जिसमें बहुत सारे मैन पावर का भी ज़रूरत होती है, तो उसे हम धीरे धीरे कम करेंगे और टेक्नोलॉजी बेस्ड यील्ड एस्टिमेशन के आंकड़े जो है वो हम उससे हम उपयोग में लाएंगे। इससे ये होगा कि अगर जब हम सीसी बेस्ड मतलब फसल कटाई प्रयोग के आधार पर जब हम क्लेम कैलकुलेशन करते हैं तो इसके लिए टाइम जो है वो बहुत ज़्यादा लगता है, समय ज़्यादा लगता है। लेकिन उसी को अगर हम तकनीकी के आधार पर जो आंकड़े, उपज के आंकड़े हम निकालते हैं तो उसमें कम समय में हमारे कैलकुलेशन तैयार रहते हैं, जो जिसकी वजह से हम किसानों को समय पर जो क्लेम का भुगतान है वो क्लेम का भुगतान करने के लिए इसमें आसानी रहती है और किसानों को अपनी फसल का नुकसान अगर होता है तो समय पर क्लेम का भुगतान हम दे सकते हैं।
तो हमसे बात करने के लिए शुक्रिया आशुतोष। PMFBY के अगले एक्सपर्ट से इस पॉडकास्ट में हम दोबारा किसी एक्सपर्ट के साथ बात करेंगे। हमें सुनने के लिए धन्यवाद।